Hello everyone, welcome to my channel आज की वीडियो में हम जानेंगे दाओ का English और Hindi मीनिंग या अर्थ क्या होता है दाओ का Hindi अर्थ होता है आपको तुम, तू, तैं वही इसका English मीनिंग होता है आर्चेक और डायलेक्ट फॉम औफ यू as the singular subject of a verb इसे हम example से समझते है यहां दाओ का मतलब होता है आपको तुम, तू और तैं उदाहरन अपने दोस्त को साबित करें कि आपको जरूरत है इसी के साथ आज की वीडियो में बस इतना है तैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग मैं वीडियो